तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच कल यानी कि 17 फरवरी से दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में दूसरा टेस्ट मुकाबला खेला जाएगा। लेकिन उससे पहले टीम इंडिया के हेड कोच राहुल द्रविड़ से जब श्रेयस अय्यर पर अपडेट के बारे में पूछा गया तो उन्होंने साफ कहा कि श्रेयस अय्यर अगर फिट होते हैं तो वो डायरेक्ट playing 11 में खेलेंगे, अगर वो फिट नहीं होते हैं तो टीम इंडिया उसी playing 11 के साथ जाएगी। तो दोस्तों ये अब कंफर्म हो गया है कि श्रेयस अय्यर की जिस तरीके से तस्वीरें आ रही हैं, वो लगातार अभ्यास कर रहे हैं, नेट में पसीना बहा रहे हैं, तो ये कंफर्म है कि श्रेयस अय्यर आपको दूसरे टेस्ट में खेलते हुए नजर आएंगे। और उनकी जगह पर जो सूर्य कुमार यादव का डेब्यू हुआ था पिछले ही मुकाबले में, वो उनको अब बाहर बैठना पड़ेगा और Shreyas Iyer direct playing 11 में शामिल हो जाएंगे। तो दोस्तों श्रेयस अय्यर आने के बाद क्या playing 11 रहने वाली है बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको सबसे पहले playing 11 की दूसरे टेस्ट में टीम इंडिया की playing 11 क्या रहने वाली है सूर्य कुमार यादव के बाहर जाने के बाद और श्रेयस अय्यर के अंदर आने के बाद। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ कप्तान Rohit Sharma और के एल राहुल ये दोनों ओपन करने वाले हैं। तो Rohit Sharma, उसके बाद के एल राहुल और तीसरे नंबर पर आपके चेतेश्वर पुजारा, चौथे नंबर पर आपके विराट कोहली, पांचवें पर श्रेयस अय्यर जो पहले सूर्य कुमार यादव थे, यहाँ पर अब श्रेयस अय्यर आ चुके हैं। उसके बाद रविंद्र जडेजा, रविचंद्र अश्विन और के एस भरत, अक्षर पटेल, मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज। ये है दोस्तों वो playing 11 जो कल के मुकाबले में आपको खेलते हुए नजर आएगी। और इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई चेंजेस होने वाले हैं। एक ही चेंजेस था श्रेयस अय्यर का, जो कि अब कंफर्म हो चुका है कि श्रेयस अय्यर कल के मुकाबले में खेलेंगे, क्योंकि जिस तरीके की उनकी तस्वीरें आ रही हैं, लगातार वो अभ्यास कर रहे हैं, नेट में पसीना बहा रहे हैं, तो 100% कल श्रेयस अय्यर खेलने वाले हैं। और आपके जो सूर्य कुमार यादव हैं, जिन्होंने पिछले ही मुकाबले में डेब्यू किया था और सिर्फ 8 रन ही बना पाए थे, उनको अब बाहर बैठना पड़ेगा। तो दोस्तों playing 11 मैंने आपको बता दी है, कोई और चेंजेस होते हैं तो मैं आपको वीडियो के जरिए अपडेट कर दूंगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी क्रिकेट की अपडेट आपकी मिस ना हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।